मध्यप्रदेश में दो सीटों पर हुई अप्चुनाव के बाद भारती जुनता पाची में घमासान छुड़ा हुआ है विजेपुट सीट से सरकार के क्याबिनेट मंत्री राम निवास रावत की हार के बाद कॉंग्रस उत्साहित है तो वहीं रावत अपनों को ही घेर रहे हैं इस उप्चुनाव में केंद्र मंत्री जोतिरादत सिंधिया प्रचार करते नहीं नजर आए ग्वालियर पहुचे सिंधिया ने विजयपूर उप्चिनाव में वन मंत्री रामनिवास रावत की हार पर कहा कि हमें चिंतन करना होगा यह हार चिंता की बात है यदि मुझसे वहाँ प्रचार का कहा होता तो मैं जरूर जाता मैं जनता का सेवक हूँ, सिंधिया किस बयान के बाद भाजपा संगठन का जवाब आया है विजपी के प्रदेश महामंत्री और विधायक भगवान दास सबनानी ने कहा कि विजएपुर के स्टाप प्रचारकों की सूची में सिंधिया का नाम था सीम डॉक्टर मुहन यादव, प्रदेश अदिक्ष वीडी शर्मा और संगठन महामंत्री ने उन्हें विजएपुर में आने के लिए आगरह किया था उन्होंने अपनी व्यस्तता के चलते नहीं आप आने की बात कही ऐसा नहीं है कि उन्हें बुलाया नहीं गया था उनको आमंत्रित किया गया था लोकसभाचुनाब के दौरान रामनिवास रावत ने कॉंग्रस छोड़ कर भारतिय जुनता पार्टी का दामन थामा था इसी दौरान उनको उपचुनाब महराने वाले मुकेश मनहत्रा ने एक कॉंग्रस चोईन की थी मुकेश पिछले विधान सभा चुनाव में पार्टी से टिकेट नहीं मिलने के बाद निर्दल या उम्मीदवार थे तब 44,000 वोट हासिल कर वे तीसरे नंबर पड़ थे मुकेश उसहरिया समुदाय से आते हैं जिनकी जनसंख्या विजयपूर में अधिक है विजयपूर विधान सभा उप्चुनाव में हार के बाद रामनिवास रावत का दर्द छलका है उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को लगा कि मेरे बीजयपी में आने के बाद उनका सब कुछ खत्म हो जाएगा उन लोगों ने मुझे हराने में कोई कोर का सर नहीं छोड़ी ऐसे लोगों ने जनता को भ्रमित किया और मूल भाजपा के लोगों को बर्गलाया कॉंग्रस प्रत्याशी मुकेश मनहोत्रा ने करीब 7000 वोटों के अंतर से चुना भराया